इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि डेटा को ट्रांसफॉर्म कैसे किया जाता है, लेकिन उससे भी पहले मैं आपको साइकिट लर्न लाइब्रेरी के ऊपर दोबारा लेके जाता हूँ और उस लाइब्रेरी के अंदर जाके हम देखेंगे कि किस तरीके से हमारे पास साइकिट लर्न के अंदर डिफरेंट पैरामीटर्स हैं जो हमें डेटा को ट्रांसफॉर्म करने में हेल्प आउट करते हैं। और डेटा ट्रांसफॉर्म करने के अंदर काफ़ी चीज़ें शुमार होती हैं। मैं वन बाय वन करके आपको सभी दिखाता हूँ। मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने साइकिट लर्न की मेन जो वेबसाइट है वहाँ पे गया हूँ। यहाँ पे आप लिख सकते हैं एस के लर्न या साइकिट लर्न। जैसे आप ये लिखेंगे तो आपके पास गूगल के ऊपर साइकिट लर्न की ये वाली साइकिट लर्न लाइब्रेरी आ जाएगी। इसको आप क्लिक करेंगे, ओपन करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से ये ओपन हो जाएगी। ठीक है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्री प्रोसेसिंग। ठीक है, प्री प्रोसेसिंग मैंने यहाँ पे लिखा और आप देखें मेरे पास प्री प्रोसेसिंग का पूरे का पूरा चैप्टर यहाँ पे बना हुआ है। ठीक है, ये देखें प्री प्रोसेसिंग डेटा। अब प्री प्रोसेसिंग के जितने भी हम स्टेप्स देख रहे हैं वो सारे यहाँ पे साइकिट लर्न की डॉक्यूमेंटेशन के अंदर भी बताए हुए हैं। आप अगर लेफ्ट साइड पे देखें तो यहाँ पे पहला है स्टैंडर्डाइजेशन और mean removal and variance scaling, second है नॉन लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, थर्ड है Normalization, फोर्थ है इनकोडिंग, फिफ्थ है डिस्क्रीटाइजेशन एंड सिक्स्थ आपके पास आ जाता है इंप्यूटेशन ऑफ मिसिंग वैल्यूज जो हमने देख लिया है, फिर generating polynomial features and then custom transformers build करना। ये डेटा प्री प्रोसेसिंग जो साइकिट लर्न के थ्रू आप कर सकते हैं वो सारे के सारे मेथड्स यहाँ पे दिए हुए हैं। ठीक है, but on the other side आपको ये लिंक मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ चैट के अंदर। अगर आप इस एक डेटा प्री प्रोसेसिंग की टेक्निक को मास्टर कर लेते हैं जो यहाँ पे बताई हुई हैं, that is more than enough for you. और अगर आप इस टेक्निक को माहिर कर मास्टर करके डेटा को प्री प्रोसेस करते हैं तो आपका जो एल्गोरिथम होगा वो बहुत ही बेस्ट बनेगा। तो हम वन बाय वन देखते हैं कि कौन-कौन सी ये टेक्निक्स हैं और किस तरीके से ये काम करती हैं। मैं दूसरी स्क्रीन आपके सामने लेके आता हूँ और डेटा प्री प्रोसेसिंग पे थोड़ा सा जम के काम करते हैं आप। ठीक है, सबसे पहली चीज़ होती है स्टैंडर्डाइजेशन और मीन रिमूवल। हम क्या करते हैं कि जब भी हम डेटा को प्री प्रोसेस करते हैं, डेटा प्री प्रोसेसिंग के अंदर जब हम जाते हैं, प्रोसेसिंग, डेटा प्री प्रोसेसिंग के जब अंदर हम मूव करते हैं तो इसमें डेटा ट्रांसफॉर्मेशन एक स्टेप है जो मैंने आपको पहले भी स्टेप्स दिखाए हुए हैं, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक है, ये स्टेप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, डेटा प्री प्रोसेसिंग के अंदर डेटा ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है, अब उसके दलाइल मैं आपके सामने रखता हूँ। ठीक है, आपको मैंने शुरू से बताया कि जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होती है डेटा की, यानी कि डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होने से मुराद ये है कि डेटा जो है वो इस तरीके से बेल कर्व बना रहा हो और आपका मीन सेंटर में और स्टैंडर्ड डेविएशन कुछ इस तरीके से है और नॉर्मल कर्टोसिस है, नॉर्मल आपकी स्क्यूनेस है, आपका इस तरीके से डेटा डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। ये होना बहुत बेहतर है। और most of the machine learning model अगर आपका डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है इसका मतलब है वो अच्छा काम करते हैं। लेकिन अक्सर औकात ये वाली जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो डेटा की नहीं होती। डेटा आपका जिन्हों विंगा चिब्बा कहते हैं या टेढ़ा मेढ़ा कहते हैं वैसा होता है। फॉर एग्जांपल आपका डेटा कुछ इस तरीके से होगा, इसको कहते हैं आपकी राइट स्क्यूड। आपके पास डेटा हो सकता है लेफ्ट स्क्यूड भी, वो किस तरीके से होता है, आपका डेटा कुछ इस तरीके से हो सकता है, ठीक है। आपका डेटा इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है या आपका डेटा कुछ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है बाई मॉडल, ठीक है। या आपका डेटा अगर डिस्ट्रीब्यूट हो ऑन हिस्टोग्राम तो वो इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है कि या तो बिल्कुल ऊपर जा रहा है, ठीक है, या तो बिल्कुल नीचे आ रहा है, ठीक है। तो इन दोनों में से कोई भी डिस्ट्रीब्यूशन हो सकती है। And there are many other distributions जो आपके डेटा में हो सकती हैं। अब क्या होता है जब आप डेटा ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं तो आपके डेटा में डेटा को नॉर्मलाइज करने का मेथड भी इसी के अंदर आ जाता है। से फॉर एग्जांपल एक सबसे बड़ी मिसाल ये है आउटलायर को रिमूव करने की, जो मैंने आपको कल भी बताई थी कि जब आपके डेटा में आउटलायर होते हैं वो क्या करते हैं, आपके डेटा को स्क्यू कर देते हैं। स्क्यू का मतलब है पिचका देते हैं, यानी कि ऐसे पकड़ के, जैसे वो बच्चों के आप गाले पकड़ के नहीं ऐसे खींचते, वो गालें पिचक जाती हैं। इस तरीके से अगर आप डेटा की नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की गाल को पिचक के खींच दें, इसको हम कहते हैं स्क्यू हो जाना। तो आउटलायर्स ये काम करते हैं आपके डेटा के साथ। अब आप क्या कर सकते हैं, आप आउटलायर्स को रिमूव कर सकते हैं। जैसे ही आप आउटलायर्स को रिमूव करेंगे आपका डेटा जो है वो सीधा हो जाएगा। अब अक्सर औकात ये होता है कि ये आउटलायर बहुत बड़ी वैल्यू होती है, यानी कि आपका डेटा है वन टू थ्री फोर फाइव, लेकिन आपके पास आउटलायर एटी का आ रहा है। तो आप क्या करते हैं, इस पूरे के पूरे डेटा को स्टैंडर्डाइज कर देते हैं, यानी कि आप सारे डेटा को एक छोटे स्केल पे ले आते हैं, ठीक है। आप कहते हैं कि मैं चाहता हूं कि ये डेटा पूरा ज़ीरो से वन के दरमियान दरमियान आए, तो ये जो वन था ये पॉइंट वन हो गया। इस तरीके से आपका पूरे का पूरा डेटा इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, ठीक है, ज़ीरो से वन के स्केल के अंदर। या आप ये कहते हैं कि नहीं भाई ज़ीरो से वन के अंदर नहीं, मैं चाहता हूँ ये माइनस वन से वन के अंदर मेरे पास ये सारे का सारा डेटा आ जाए। ये मेरे पास एक रेंज मैंने बता दी है, इस स्केल पे सारा डेटा आए, ज़ीरो सेंटर में नेगेटिव वैल्यू भी है, यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यू भी है। फिर एक और बंदा आता है, वो कहता है नहीं जनाब ऐसे नहीं, मैं चाहता हूँ माइनस थ्री से प्लस थ्री तक मेरा डेटा सारे का सारा है, यानी कि जितना बड़ा उसका स्केल है, जब मैं उसको ट्रांसफॉर्म करूँ डेटा को, वो सारे का सारा डेटा यहाँ पे आ जाए, ठीक है, something like this, two three, sorry one minus one minus two minus three. तो वो कहता है इस तरीके से डेटा आ जाए। और कुछ और लोग हैं वो कहते हैं नहीं, डेटा जो है उसको लॉग ट्रांसफॉर्म कर दो, यानी कि उसका लॉग टू ले लो या लॉग टेन ले लो या सिंपल लॉग ले लो, तो उससे क्या होगा, बड़ी क्वांटिटी छोटी क्वांटिटी में आ जाएगी, ठीक है। तो ये लॉग ट्रांसफॉर्मेशन हो जाती है। सो ट्रांसफॉर्म करने का मतलब ये है कि डेटा की ओरिजिनल फॉर्म से डेटा को एक ऐसी फॉर्म में ले आना विच इज़ कंसिडरेबली इंपॉर्टेंट और वो इजी टू यूज़ हो, यानी कि ओरिजिनल फॉर्म का डेटा जो है, ओरिजिनल डेटा को आप किसी और डेटा की शक्ल में ले जाएं, ठीक है, इसको बोलते हैं मॉडिफाइड डेटा। मॉडिफाइड डेटा या आप कह सकते हैं ट्रांसफॉर्म्ड data. अब जाहिर बात है सेंटर में आप कोई प्रोसीजर लगाएंगे ना जिसकी बेस पे ट्रांसफॉर्म होगा, इसको बोलते हैं, या तो आप इसे ट्रांसफार्मर भी बोल सकते हैं इन सिंपल लैंग्वेज, या आप इसे ये भी बोल सकते हैं कि कोई एल्गोरिथम आपने यूज़ किया और इस एल्गोरिथम की बेस पे डेटा आपका बड़ी वैल्यूज उसकी छोटी में कन्वर्ट हो गई। और इसमें डेटा का जो आपस में फ़र्क है और डायमेंशन है और मैग्नीट्यूड है वो सेम रहेगा। यानी कि अगर एक से अस्सी इतना ज़्यादा दूर है ना, तो ये पॉइंट वन से पॉइंट एट भी उतना ही दूर होगा। यानी कि अगर आप उसको स्केल कर देते हैं ना, it doesn't make any difference, आपका फ़र्क उतने का उतना ही है, सिर्फ ये वैल्यूज़ छोटी आ गई हैं आपके पास, but on the other side फ़र्क उतना ही है, हर वैल्यू का दूसरी वैल्यू से फ़र्क उतना ही है। डेटा पे बजाते खुद कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, लेकिन उनकी वैल्यू हम छोटी कर रहे हैं ड्यू टू कंप्यूटेशनल नॉलेज, ठीक है। ऑन दी अदर साइड इसकी जो ट्रांसफॉर्मेशन के साथ ही उसकी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन आने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। अब ये ट्रांसफॉर्मेशन कितनी किस्म की होती है और क्यों क्यों होती है, इसको हम देखते हैं। हमारे पास पहला जो, अ, एक मेथड होता है डेटा को, उसको हम बोलते हैं स्टैंडर्डाइजेशन। स्टैंडर्डाइजेशन, ठीक है। स्टैंडर्डाइजेशन क्या करता है? स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब ये है कि आप कोई इक्वेशन लगाएं अपने डेटा पे और आपका डेटा स्टैंडर्डाइज हो जाए, यानी कि एक स्टैंडर्ड के अंदर आ जाए, ठीक है। और इसको हम स्टैंडर्ड स्केलर भी बोल देते हैं, ठीक है। For example standard scaler. Standard scaler क्या होगा? ये आपके डेटा को एक स्पेसिफिक वैल्यू की रेंज में ले जाएगा और वो वैल्यू कोई भी हो सकती है, ठीक है। हम इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू लगा के देखेंगे और फिर चेक करेंगे कि स्टैंडर्ड स्केलर हमारे पास किस तरीके से काम करता है, ठीक है। स्टैंडर्डाइजेशन एक है। फिर हमारे पास एक और स्केलर होता है। स्केलर का मतलब है कि एक स्केल पे ले आना डेटा को, scaling feature to a range. अगर आप, ये है आपका स्टैंडर्ड स्केलर, इसके अंदर आपका डिफरेंट किस्म के फॉर्मूले होंगे जो हम देखेंगे। ये हो गया स्टैंडर्ड स्केलर, यानी कि डेटा को स्टैंडर्डाइज करना। और सेकंड हमारे पास हो जाता है, इसको हम कहते हैं scaling to a non range. वो नॉन रेंज कौन सी होगी वो मैं आपको बताता हूं अभी। उसके अंदर आपके पास अगर आप कहते हैं कि आपकी वैल्यू ज़ीरो से वन के दरमियान आ जाए, इस नाम को बोलते हैं साइकिट लर्न के अंदर min max scaler. Min max scaler यानी कि मिनिमम ज़ीरो मैक्सिमम वन, और सारी की सारी वैल्यूज इसी के दरमियान रहें, ठीक है। Scaling to a non range, पहली टाइप इसकी मिन मैक्स स्केलर है। फिर अगर हम दूसरी टाइप की इसकी बात करें, उसको बोलते हैं max absolute scaler. Number two is max absolute स्केलर, ठीक है। इसके अंदर क्या होगा, आपकी वैल्यू के अंदर कोई थोड़ी बहुत और भी चेंज आ जाएगी। जैसे कि मैं आपको, अ, यहाँ पे बताता हूँ कि ये वैल्यू माइनस वन से वन तक हो जाएगी, ठीक है। ऑब्वियसली ज़ीरो आएगा, अगर मैं ना भी लिखूँ ज़ीरो तो अंडरस्टैंडेबल है कि माइनस वन से वन तक। इसको बोलते हैं मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर, ठीक है। तो मिन मैक्स स्केलर हमारे पास क्या होगा वो भी मैंने आपको बता दिया, और मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर का भी हमने यहाँ पे देख लिया। फिर हमारे पास आता है और किस्म के स्केलर भी, जिनमें हम वैल्यू को और भी डिफरेंट तरीके से, आ, स्केल करते हैं, ठीक है। और हमारे पास स्केलिंग के अलावा there are other methods as well, जिससे क्या होता है, अगर आपके डेटा में आउटलायर्स मौजूद हैं तो आप उन आउटलायर्स को भी साथ में लाएं और एक ट्रांसफार्मर लगाएं या एक एल्गोरिथम रन करें इनसाइड साइकिट लर्न, जिसको कर्नल साइजिंग भी बोलते हैं, मैं आपको बाद में दिखाता हूँ वो। तो क्या होगा, वो आउटलायर्स को भी स्केल कर देगा और सारी का सारा डेटा जो है एक ही स्केल में आ जाएगा। आउटलायर भी उनको, ये आउटलायर को भी डील कर लेगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। And there are some non linear transformers. Non linear transformers क्या करते हैं, आपके डेटा को गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट कर देते हैं डायरेक्टली। वो कौन से होते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब ये तो हो गया, आपको तीन स्केलर्स के नाम याद होने चाहिए। एक है स्टैंडर्ड स्केलर, दूसरा मिन मैक्स स्केलर, तीसरा मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर, ठीक है। स्टैंडर्ड स्केलर ये वाला, इसकी यूजुअली वैल्यू माइनस तीन से प्लस थ्री तक होती है by the way standard scaler की। और ये जो है मिन मैक्स स्केलर, इसकी वैल्यू आपके पास होती है जीरो से वन, और इसकी मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर की माइनस वन से वन। अब ये तीनों के तीनों नाम मैं आपको साइड पे लिख के दिखाता हूँ और इसको और भी डिटेल में हम देखते हैं बारी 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 करके। Number one is standard scaler. अब आपको पता होगा कि माइनस थ्री और प्लस थ्री की वैल्यू क्यों रखी जा रही है। जी स्कोर आपको याद होगा, जी स्कोर के बारे में हमने बात की थी जिसमें हमने माइनस थ्री से प्लस थ्री तक जी स्कोर को देखा था। तो इसकी इक्वेशन में कुछ इसी तरीके का चक्कर होता है, जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे तब मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। दूसरा आता है मिन मैक्स स्केलर। ये मिन मैक्स स्केलर क्या करता है, आपके डेटा को स्केल करता है from zero to one. Number three, जो तीसरा स्केलर है that is max absolute scaler. ये क्या करता है, आपके डेटा को माइनस वन से वन के दरमियान ले जाता है। अब ये तीन स्केलर बहुत इंपॉर्टेंट है लीनियर डेटा के ऊपर। लीनियर डेटा कौन सा होता है, जो आपका लीनियर ट्रेंड को फॉलो करता है, ठीक है। हम उसको भी देखेंगे कि लीनियर डेटा किस तरीके से हमारे पास कुछ इस तरीके से वैल्यू देता है। अच्छा, अब इसकी इक्वेशन क्या है ये आपने देखनी है, min absolute scaler, min max scaler की क्या है इसकी देखनी है, और ये भी देखनी है। अब यहाँ पे एक पॉइंट जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि जब कभी आप डेटा को स्केल करते हैं, आप ये भी चेक करते हैं कि Machine Learning का जो हमने एल्गोरिथम यूज़ करना है, Machine Learning का एल्गोरिथम हमने यूज़ करना है, क्या वो एल्गोरिथम माइनस या नेगेटिव वैल्यूज़ को हैंडल कर सकता है।
अगर वो नेगेटिव वैल्यूज़ को हैंडल कर सकता है वो एल्गोरिथम, तो हम स्टैंडर्ड स्केलर यूज़ करेंगे या हम मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर यूज़ करेंगे। अगर वो एल्गोरिथम माइनस या नेगेटिव वैल्यूज़ को हैंडल नहीं करता, उसकी अजम्पशन के अंदर हम देखेंगे, then we will use min max scaler. ये पॉइंट अभी अपने पास लिख के रख लें। ये अगर आपको पता हो कि किस स्केलर की कौन सी आउटपुट आती है, then only you can actually deploy these things. ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया आपको? ओके, सो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से तीन स्केलर्स हैं जो हम बारी-बारी यूज़ करेंगे। अब इनको हम ऑब्वियसली हम नॉन लीनियर, लीनियर स्केलर्स भी बोल देते हैं, लेकिन हम आहिस्ता आहिस्ता आगे देखते हैं कि हमारे पास कौन से और ऐसे स्केलर्स मौजूद हैं या हमारे पास मेथड्स मौजूद हैं जिनको हम ट्रांसफॉर्मर्स भी बोलते हैं। और वो क्या करते हैं, बेसिकली आपके डेटा को ट्रांसफॉर्म कर देते हैं into different kind of, uh, distributions. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास डेटा है और वो है नॉन पैरामेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशंस वाला, नॉन पैरामेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशंस यानी कि नॉन गॉशियन डिस्ट्रीब्यूशंस वाला, आपका डेटा जो है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, तो आप क्या करते हैं, आप एक ट्रांसफॉर्मर है जिसे आप यूज करते हैं, for example the name is quantile transformer. Quantile transformer, quantile transformer क्या करता है आपको, ये नॉन पैरामेट्रिक ट्रांसफार्मर को, अ, ट्रांसफॉर्मेशन करता है आपके डेटा की और इस डेटा को यूनिफॉर्मली ट्रांसफॉर्म कर देता है, यूनिफॉर्म ट्रांसफॉर्मेशन में कन्वर्ट कर देता है। यानी कि कोई भी आपकी ट्रांसफॉर्मेशन हो, से फॉर एग्जांपल बाई मॉडल है और या दूसरी कोई ट्रांसफॉर्मेशन है समथिंग लाइक दिस, और या कोई और ट्रांसफॉर्मेशन है, इसको ये यूनिफॉर्म में कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, यूनिफॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर देगा, इसको हम बोलते हैं क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन। और ये बेसिकली आपके डेटा को बहुत हेल्पफुल साबित होती है। और दूसरी हमारे पास टाइप्स होती हैं, ये तो होगी क्वांटाइल जो यूनिफॉर्म में कन्वर्ट कर देती है। फिर हमारे पास होती हैं नॉन पैरामेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन को डील करने वाली कुछ, अ, ख़ास तौर पे कुछ ट्रांसफार्मर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, वो मैप करते हैं डेटा को, मैपिंग टू गॉशियन डिस्ट्रीब्यूशंस। पिछले ने यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन पे किया था क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन ने, ये गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, और ये कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करती हैं डेटा को, मैं भी आपके सामने इमेज लेके आता हूँ और उसको हम बारी-बारी देखते हैं।
सो, हमारे पास कुछ नाम हैं। से फॉर एग्जांपल मैंने आपको बोला था कि आपका डेटा अगर नॉर्मल नहीं है तो नॉर्मलाइज कैसे करना है। Now we are going to do that. अगर आप चेक करें आपके पास ये लॉग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, ये काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन है और ये आपके पास वाइबल डिस्ट्रीब्यूशन है। कोई और कोई भी ऐसी डिस्ट्रीब्यूशन जो आपके पास बेसिकली नॉर्मल नहीं है। ये तीन किस्में यहाँ पे देखी हैं आपने, लॉग नॉर्मल, काई स्क्वायर की डिस्ट्रीब्यूशन है या वाइबल की डिस्ट्रीब्यूशन है। There are many distribution out there, but हम ये देखते हैं। इस पे जब हमने एक मेथड लगाया जिसका नाम है बॉक्स कॉक्स, यहाँ पे भी बॉक्स कॉक्स लगाया, यहाँ पे भी बॉक्स कॉक्स लगाया, इसने क्या किया, इन तीनों डिस्ट्रीब्यूशंस को कन्वर्ट कर दिया नॉर्मल में। ये आपके पास नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा आ गया, ठीक है। बॉक्स कॉक्स ट्रांसफॉर्मर हमने यूज़ कर लिया, आप ट्रांसफॉर्मर भी कह सकते हैं या मेथड भी कह सकते हैं, ठीक है। फिर आपके पास एक और मेथड है जो है यू जॉनसन, ठीक है। यू जॉनसन भी इसे बोल सकते हैं, यू जॉनसन भी बोल सकते हैं, it's up to you. U Johnson ये क्या करता है, ये उसी ट्रांसफॉर्मेशन को इसने इस तरीके से कन्वर्ट कर दिया नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर। क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन, अगर आपका डेटा इस तरीके से है, अगर आप यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर नहीं करना चाहते, देयर आर मेथड्स के आप क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन को यूज़ के डेटा को आप नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर भी लेके जा सकते हैं, which is kind of heavy transformation. इसके अंदर जब हम देखेंगे आपको और भी समझ आ जाएगी। देन ऑब्वियसली आप उस पूरी की पूरी ट्रांसफॉर्मेशन को किसी और में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल आपके पास एक गॉशियन डिस्ट्रीब्यूशन है, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है और बाई मॉडल है, ये तीन किस्म की आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन है। अगर आप इन पे लगाएंगे ना बॉक्स कॉक्स, यूनिफॉर्म ने वैसे की वैसी रह रही है, कोई इतनी खास चेंज नहीं आई अगर आप गौर करें, क्योंकि, अ, सॉरी गॉशियन। लेकिन यूनिफॉर्म का क्या हुआ, उसका आफ्टर बॉक्स कॉक्स कोई इतनी खास चेंज नहीं आई और यहाँ पे बाई मॉडल में भी कोई इतनी खास चेंज नहीं आई, ठीक है। लेकिन होता क्या है कि जैसे ही आप यू जॉनसन लगाते हैं गॉशियन पे तो आपके पास सेम रहती है, क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन भी सेम रहती है। यानी कि इन तीनों के ऊपर जब हम बॉक्स कॉक्स लगाते हैं तो हमारे पास गॉशियन में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये ऑलरेडी गॉशियन है तो ये तो अपने इसमें से निकल गई। अब आते हैं हम यूनिफॉर्म पे। यूनिफॉर्म पे बॉक्स कॉक्स लगाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, यू जॉनसन लगाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इस पे क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन लगाएंगे, then it will convert that uniform distribution into a Gaussian distribution. Same here, bimodal पे बॉक्स कॉक्स लगाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा, आपको यू जॉनसन लगाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा, बट क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन से वो डेटा नॉर्मलाइज हो गया। So this is how you can have a look on the chart, और आप डिफरेंट किस्म की ट्रांसफॉर्मेशंस यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और मैंने ये चार्ट कहाँ से लिया है, अगर आप गौर करें, यहाँ पे हमारे पास नॉन लीनियर ट्रांसफॉर्मेशंस के अंदर आप देखें यहाँ पे हमारे पास इक्वेशंस काफ़ी हैं, but I am not going into the details of this equations. ये वाली फिगर है जो मैंने आपको दिखाई है। साइकिट लर्न की लाइब्रेरी के ऊपर जाके आप देख सकते हैं कि आपके पास डिफरेंट किस्म की डिस्ट्रीब्यूशंस होती हैं विच आर नॉट नॉर्मल। आप उसके ऊपर डिफरेंट ट्रांसफॉर्मेशन लगाते हैं, जैसे गॉशियन है और गॉशियन यूनिफॉर्म बाई मॉडल पे लगाएंगे तो आपके पास ये रिजल्ट आएंगे। So this is how you can actually transform your data. Quantile transformation क्या करती है, बाकी ट्रांसफॉर्मेशंस क्या करती हैं, ये बेसिकली एल्गोरिथम्स हैं जो डेटा को एक रेंज के अंदर ला के उसको सेंटर ऑफ जो उसका सेंट्रल टेंडेंसी और जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के साथ मैच कर देते हैं। एंड दिस इज कॉल्ड आपकी non linear transformation. Non linear transformation दो किस्म की है। पहली तो ये है कि आप यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करते हैं, दूसरी क्या है आप उसी को गॉशियन डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर कन्वर्ट करते हैं, जो भी आपकी डिस्ट्रीब्यूशन आ जाती है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब जो मैंने स्टैंडर्डाइजेशन आपको पढ़ाई वो यहाँ से पढ़ाई थी, standardization of a data set. इसमें हम क्या करते हैं, हम स्टैंडर्ड स्केलर यूज़ करते हैं which is a quick and easy way to perform, uh, operation on an array like data set, ठीक है। और फिर हमारे पास यहाँ पे मिन मैक्स स्केलर है, मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर है, ठीक है, ये दोनों यहाँ पे आ गए। मिन मैक्स स्केलर के अंदर क्या होता है, इसका फॉर्मूला ये है आपके सामने, ठीक है। और आपके पास जो मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर है उसका रेंज जो है वो यहाँ पे लिखी हुई है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं, ठीक है। और अगर आप स्पार्स डेटा को आप करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं मैट्रिक्स की बेस पे, which is, uh, coming in upcoming lectures, ठीक है। फिर आपके पास रोबस्ट स्केलर भी आप यूज़ कर सकते हैं which is kernel centerer. Kernel centerer क्या होता है, क्यों होता है, जब हम आगे कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क पे जाएंगे तब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। हमने देखी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशंस और नॉन लीनियर ट्रांसफॉर्मेशंस किस तरीके से काम करती हैं। फिर आता है एक कॉन्सेप्ट जिसको हम बोलते हैं Normalization. Normalization और स्टैंडर्ड स्केलिंग के अंदर या स्केलिंग के अंदर क्या फ़र्क है वो हम देखते हैं। Normalization is the process of scaling individual samples to have unit norm, ठीक है। आप क्या करते हैं, इंडिविजुअल सैंपल को चेंज करते हैं। This process can be useful if you plan to use a quadratic form such as a dot product or any other kernel quantified to the similar or any pair of samples. आप एक डेटा को नॉर्मलाइज्ड फॉर्म में ले जाते हैं। नॉर्मलाइज्ड फॉर्म का क्या मतलब होता है कि आप इंडिविजुअल डेटा के ऊपर अपनी Normalization को जब लगाते हैं, वो किसी भी किस्म की Normalization है, उससे क्या होगा, डेटा आपका छोटी फॉर्म में आ जाएगा, यानी कि इंडिविजुअल वैल्यू उठ के छोटी फॉर्म में आ जाएगी, ठीक है। इंडिविजुअल वैल्यूज पिछले के अंदर आप सारे के सारे को स्केल कर देते हैं, यहाँ पे इंडिविजुअल को कन्वर्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल दस हज़ार का लॉग टेन क्या होगा, यू हैव टू कैलकुलेट। दस हज़ार का लॉग टू क्या होगा, उसको भी आपने कैलकुलेट करना है। सो सारी चीज़ों का आपने वो लॉग टू या लॉग टेन या लॉग कैलकुलेट करके उसको फिर नॉर्मलाइज करते हैं। इसको बोलते हैं लॉग ट्रांसफॉर्मेशन। वो एक रेंज नहीं होगी, लेकिन वो वैल्यूज़ होंगी, छोटी वैल्यूज़ होंगी बड़ी वैल्यूज़ की निस्बत। अब यही चीज़ यहाँ पे बताई गई है, आपके पास डिफरेंट किस्म की जो है वो इनपुट आती है, आप उसके ऊपर फिर Normalization जो है वो चीज़ों की कर सकते हैं, ठीक है। ये है जी आपके पास स्केलिंग एंड Normalization, और अब हम इसको, अ, कोडिंग के थ्रू देखते हैं कि ये किस तरीके से काम करती है, स्केलिंग कैसे काम करती है, Normalization कैसे काम करती है, and how actually we can perform these tasks inside Python. ठीक हो गया।